हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है C pie में। आज का टॉपिक जो हम लेके आए हैं वो है अमाइन, यानी कि अमाइन के बारे में आज से हम एक सीरीज स्टार्ट करेंगे और डिटेल्ड स्टडी करेंगे अमाइन की, है ना। तो आज से शुरू करने जा रहे हैं अमाइन को। तो कैसे अमाइन की शुरुआत होगी, क्या-क्या चीज़ें होंगी, उन सब के बारे में हम डिटेल्ड स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं <clears throat> अमाइन क्या होते हैं। अमाइन होते हैं आपके AMMONIA से एन एच थ्री से माइनस आपने हाइड्रोजन कर दिया, एटलीस्ट एक हाइड्रोजन, और प्लस कोई ना कोई एल्किल या फिर आपने एरिल ग्रुप ऐड कर दिया, तो इससे बनने वाली चीज़ जो होगी वही क्या होगी बताओ, आपका अमाइन होगी। ठीक है, तो AMMONIA का जो डेरिवेटिव होगा वही क्या होगा, आपका अमाइन होगा। तो तीन टाइप के, तीन चार टाइप के जो अमाइन होते हैं उनके बारे में जान लेते हैं। पहला होता है आपका वन डिग्री अमाइन। वन डिग्री का मतलब क्या है कि जो एन एच टू ग्रुप होगा ना, ये केवल एक किसी आर ग्रुप, एल्किल ग्रुप से जुड़ा हुआ होगा या फिर एरिल ग्रुप से जुड़ा हुआ होगा, जैसे C H three N H two या फिर C H three C H two N H two. ये दो ही, दोनों ही क्या होंगे बताओ, वन डिग्री अमाइन। फिर चलते हैं टू डिग्री अमाइन के पास। टू डिग्री अमाइन बोलता है कि भाई अगर आपके पास कोई नाइट्रोजन है तो उसके साइड में ना दो ग्रुप लगे होने चाहिए जो कि एल्किल ग्रुप हो, और ये एन एच हो गया, इसको टू डिग्री बोलेंगे। जैसे एन एच है आपका, इस तरफ भी क्या है मान लो सी एच थ्री है, और इस तरफ भी क्या है बताओ, सी एच थ्री है। डायरेक्टली दो एल्किल, दो कार्बन चेन से जुड़ा हुआ है, इसका मतलब ये टू डिग्री हो गया। थ्री डिग्री के पास चलते हैं कि नाइट्रोजन जो होगा वो तीन ग्रुप से जुड़ा होगा। तीन कौन से, आर ग्रुप, तीन के तीनों क्या होंगे बताओ, आर ग्रुप होंगे, उनसे जुड़ा होगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए नाइट्रोजन है, यहाँ पे आपने सी एच थ्री लगा दिया, यहाँ पे भी आपने सी एच थ्री लगा दिया, और यहाँ पे भी क्या कर दिया आपने सी एच थ्री लगा दिया। यही आपका थ्री डिग्री है।
फिर चलते हैं एरोमेटिक अमाइन क्या होते हैं। तो एरोमेटिक अमाइन के लिए है, एरोमेटिक का मतलब क्या, बेंजीन रिंग, यानी कि किसी भी बेंजीन रिंग के साथ जब कोई NH2 group लग जाए तो उसको ही क्या बोलेंगे हम, एरोमेटिक अमाइन, NH2। Aniline नाम है इसका, एनिलीन। यही क्या है आपका बेंजिल, मतलब ये एरोमेटिक अमाइन। तो इसके बारे में तो हमें पता चल गया। उसके बाद हमें करना क्या है कि इसका जैसे आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर जान लेना है। आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर कैसे लिखना है, एल्किल एमीन के आधार पर, है ना। जैसे मान लो आपको दे दिया C H three N H two दे दिया, तो इसका नाम हो जाएगा मिथेनामीन। क्या हो जाएगा बताओ, मिथेनामीन। या फिर यहाँ पे जैसे दे रखा है C H three C H two N H two, तो दो कार्बन वाला है तो इथेनामीन, ठीक है। यहाँ पे एन मिथाइल इथेनामीन। अब यहाँ पे देखें आप, यहाँ पे दोनों तरफ क्या दे दिया, ये टू डिग्री है। सबसे पहले तो ये क्या है बताओ, टू डिग्री है। तो इसमें कैसे लिखेंगे हम लोग, इसमें लिखेंगे देखो नाइट्रोजन पे मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है और नाइट्रोजन पे क्या लगा है आपका, इथेन ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है ना। तो इथेन ग्रुप पहले आएगा, ई क्योंकि ई पहले आता है, सॉरी मतलब सॉरी नाइट्रोजन पे मिथाइल लगा हुआ है, है ना, छोटा ग्रुप यही है, लेकिन इथेनामीन आपका क्या हो जाएगा, मेन चेन होगी क्योंकि ई पहले आता है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखें कि दो, मतलब आपके पास ना दो इथाइल दे रखे हैं नाइट्रोजन के साथ, ये भी है ये भी है, और ये भी तो इथाइल ही है। अब होगा क्या ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा, दो को नाइट्रोजन के साथ एन एन डाई इथाइल लगाना पड़ेगा और इथेनामीन अलग। एन लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसका मीनिंग ये होता है कि आपका जो ग्रुप है वो ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। फिर चलते हैं इसके स्ट्रक्चर में। देखिए स्ट्रक्चर को जानने के लिए ना हमें जानना एक बहुत ज़रूरी चीज़ जाननी होती है, उसका नाम है हाइब्रिडाइजेशन। स्ट्रक्चर को जानने के लिए जानना ज़रूरी है जो, उसका नाम है हाइब्रिडाइजेशन। हाइब्रिडाइजेशन तो हाइब्रिडाइजेशन निकालने का फॉर्मूला होता है one by two into V plus M minus C plus A होता है, एक फॉर्मूला होता है हाइब्रिडाइजेशन को जानने का। अब इस फॉर्मूले को इलाबोरेट करके मैं एन एच थ्री की हाइब्रिडाइजेशन निकालता हूँ। मैंने अभी ये कहा कि जो फॉर्मूला होता है V plus M होता है one by two into V plus M, है ना, माइनस सी प्लस ए होता है, मैंने यही कहा। तो जो यहाँ पे V होता है ना, V बराबर होता है electron in valence shell of central atom, central atom.
दूसरा एम मतलब होता है number of monovalent monovalent atoms. Monovalent के अंदर कुछ ही चीज़ें आती हैं, जैसे Cl आ गया आपका, Br आ गया आपका, हाइड्रोजन आ गया, या फिर I आ गया, ठीक है ना, जिसके पास एक इलेक्ट्रॉन हो। C का मतलब होता है कैटायनिक चार्ज, कैटायनिक चार्ज, और A का मतलब होता है आपका एनायनिक चार्ज, एनायनिक चार्ज। ये जो फॉर्मूला होता है इसी को बोला जाता है स्टेरिक नंबर कैलकुलेशन। देखिए अभी हमारे पास दे रखा है, मान NH3 दे रखा है, NH3 का हाइब्रिडाइजेशन इस फॉर्मूले का यूज करके हम करते हैं। तो NH3 के लिए जो नाइट्रोजन के वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कितने होते हैं, फाइव होते हैं, है ना। और जो आपका हाइड्रोजन होते हैं यहाँ पे मोनोवैलेंट कितने हैं बताओ, यहाँ पे आपके पास जो मोनोवैलेंट है M की वैल्यू वहाँ पे कितनी है, तीन है, क्योंकि तीन हाइड्रोजन है, ठीक है। अब फॉर्मूले में रखते हैं इसको, तो steric number is equal to आ जाएगा one upon two into V कितना है, अच्छा इसमें ना सी बराबर भी कितना है, जीरो, कैटायनिक कोई चार्ज ही नहीं होता है एन एच थ्री में, और ए की वैल्यू भी कितनी आ गई बताओ, जीरो आ गई। तो वी की वैल्यू आ गई फाइव, तो क्या करेंगे फाइव प्लस एम की वैल्यू कितनी आ गई थ्री, है ना, तो कितना हो गया, ये हो गया eight upon two is equal to four. अगर ना कहीं पे ये वैल्यू फोर आती है ना, तो इसका मतलब होता है कि हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है इसका एस पी थ्री होता है। ऐसे ये जो वैल्यूज की बातें मैं करूँ तो इसकी कुछ वैल्यूज हैं, जैसे आपके पास ना, आपके पास जैसे मान लीजिए दो आया आंसर, तो इसका मतलब होगा एस पी होगा, तीन आया तो इसका मतलब होगा एस पी थ्री, चार आया तो इसका मतलब होगा, अच्छा एस पी टू, सॉरी तीन का मतलब एस पी टू हो गया, एस पी थ्री में चार हो गया, पाँच आ गया तो इसका मतलब होता है एस पी थ्री डी, छः आया तो इसका मतलब होता है S P three D two, D two है ना। ये कौन सी होती है, एस पी में कौन सी शेप बनती है आपकी, लीनियर बनती है, और एस पी टू में कौन सी बनती है, ट्राइगोनल पिरामिड, ट्राइगोनल प्लेनर बनती है, ट्राइगोनल प्लेनर बनती है। एस पी थ्री में कौन सी बनती है, टेट्राहेड्रल बनती है, और एस पी थ्री डी में कौन सी बनती है, टी बी पी बनती है, और एस पी थ्री डी में कौन सी बनती है, ऑक्टाहेड्रल बनती है, ठीक है, समझे। इसका मतलब ये है कि एस पी थ्री का मतलब है कि कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बनता होगा कि भाई टेट्राहेड्रल की बात की जाए तो टेट्राहेड्रल दिखने में कैसा होता है? देखो जी, टेट्राहेड्रल आपका दिखने में होता है कुछ, ये नाइट्रोजन है, है ना, ये है आपका बैक साइड का हाइड्रोजन है, ये है आपका फ्रंट साइड का हाइड्रोजन है, और ये कौन सा वाला है, ऑन द प्लेन वाला हाइड्रोजन है, और उसके साथ साथ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी कितना रहता है इसमें, एक रहता है, ऐसे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। इसीलिए इसमें जो बॉन्ड एंगल आता है वो कितना आता है बताओ, 107 डिग्री आता है, ठीक है। आगे जी, एराइल अमाइनो की अगर बात की जाए तो एराइल अमाइनो में क्या होता है, बोला है इसने कि भाई जो आपका नाइट्रोजन होता है वो डायरेक्टली किससे जुड़ा होता है, किसी न किसी एरिल चेन से, ठीक है। इतनी सी बातें हैं इसके अंदर। इसके बाद चलते हैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन में कि अमाइन के कैसे प्रिपेयर, अमाइन को कैसे प्रिपेयर करना है, ठीक है। अमाइन को प्रिपेयर करने का एक सहजता, सहजता तरीका है, उसको बता देते हैं। देखिए अमाइन को प्रिपेयर करने के लिए है, आप सबसे पहले एक काम करिए कि जो भी आपका ग्रुप है, ठीक है ना, से NO2 group है, तो NO2 group से ही बात बनेगी सबसे पहले तो, है ना। NO2 group से क्या बात बनेगी कि भाई आपको NO2 group को क्या कर देना है, रिड्यूस कर देना है। मैं ये कहना चाह रहा था कि आप अगर NO2 को रिड्यूस करोगे, क्योंकि NO2 क्या है बताओ, ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन है, इसका रिडक्शन करेंगे तभी तो क्या बनेगा बताओ, NH2 बनेगा। तो NH2 का मतलब NO2 का जब रिडक्शन करेंगे हम तभी क्या बनेगा आपका, NO2 बनेगा। तो रिडक्शन करने के कुछ तरीके हैं। पहला तो है आपका SN और HCl के प्रेजेंस में, या फिर निकिल हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के प्रेजेंस में, या फिर जिंक NaOH के प्रेजेंस में, या फिर PdH2 के उसमें। इनमें से आप किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इससे आपका क्या बन जाएगा, NO मतलब ये अमाइन बन जाएगा। कैसे देखिए, मान लीजिए आपको दे दिया CH3NO2 दे दिया, आपसे बोला कि भाई आपको क्या करना है बताओ। अच्छा बीच में ना एक कोई कंडीशन दे दी, PdH2 दे दिया मान लीजिए, तो आप क्या करेंगे यहाँ पे CH3NH2 में चेंज कर देंगे, ठीक है। इसके अलावा कोई भी आंसर नहीं होगा। बस आपको याद ये रखना है कि SN H C L, N I H two, Z N N A H और पी डी एच टू के प्रेजेंस में इनको एन ओ टू से क्या बना देना है बताओ, एन एच टू बना देना है, चाहे वो किसी के साथ भी क्यों न जुड़ा हो।
ठीक है। दूसरा जी, दूसरा अमोनोलाइसिस करते हैं। अमोनोलाइसिस का मीनिंग होता है कि अमोनिया का जुड़ जाना या अमोनिया के प्रेजेंस में किसी और का टूट जाना। अमोनोलाइसिस ऑफ एल्किल हैलाइड। देखिए इसमें ना कुछ खास चीज़ें हैं, उसको समझते हैं। देखें, क्योंकि नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है और आर यहाँ पे जो है ना इसके पास लगभग वैकेंट ऑर्बिटल है, तो दरअसल करता क्या है, जब NH3 है ना, NH3 अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन लेके आता है प्लस आर एक्स के साथ, तो यहाँ पे ना ये इंसर्ट होने की कोशिश करता है। क्या होने की कोशिश करता है? इंसर्ट होने की कोशिश करता है। इंसर्ट होके ये जो बनाता है R N H three positive बनाता है और एक्स क्या बना देता है, नेगेटिव। यहाँ पे एक्स का मीनिंग हो सकता है सी एल हो, बी आर हो, आई हो, या फिर कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। उसके बाद देखें आप फिर क्या करेंगे, आपके पास जो ये सब ये अमोनियम जो सॉल्ट बन चुका है इसकी रिएक्शन करवा देनी है आपने NaOH के साथ, ठीक है ना। NaOH से करवा देंगे तो आपका क्या बन जाएगा, यहाँ पे अमीन बन जाएगा। अब देखें इसको ना शॉर्ट तरीके के तरीके से कैसे याद करना है इसको बता देते हैं। देखो आपके पास था कोई आर आर एक्स ग्रुप था, इसको एल्किल हैलाइड मान लीजिए। क्या मान लीजिए, एल्किल हैलाइड। एल्किल हैलाइड, इसकी रिएक्शन आप करवा दीजिए NH3 के प्रेजेंस में। इसकी रिएक्शन अगर NH3 के प्रेजेंस में होगा तो NH3 यहाँ पे ऐड होगा और आपका बना देगा R N H three positive और X क्या बना देगा यहाँ पे, नेगेटिव बनाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा बताओ, फिर ये तो आपका सॉल्ट बन गया है, ये सॉल्ट बन गया है तो आपको क्या करवा देनी है, इसकी रिएक्शन NaOH के साथ करवा देनी है। किसके साथ, NaOH के साथ, और जहाँ से आपको मिल जाएगा आर एन एच टू बन जाएगा, ठीक है, प्लस आपका एच टू ओ तो बनना ही बनना है, ठीक है ना। अब क्यों बनेगा उसको समझो। जब ना आपके पास इनिशियली जो एन एच थ्री था, एन एच थ्री क्या था, पहले बेस था, बाद में ये क्या बन चुका है, एन एच थ्री पॉजिटिव बन चुका है, जिसकी एक टेंडेंसी है कि वो एक प्रोटॉन को क्या करेगा, रिलीज करेगा। क्या करेगा बताओ, रिलीज करेगा। तो प्रोटॉन को रिलीज करेगा तो हम अगर एन एच थ्री पॉजिटिव की रिएक्शन एन ए ओ एच के साथ करवाएंगे तो अभी के लिए ये क्या हो चुका है बताओ, एसिड हो चुका है। तो एसिड बेस रिएक्शन होगी तो आपका क्या बन जाएगा, अमीन बनेगा और वाटर एलिमिनेट हो जाएगा।
ठीक है, ठीक बात है। अब देखो अगला क्या है आपके पास कि मान लीजिए आप वन डिग्री से टू डिग्री, टू डिग्री से थ्री डिग्री जाना चाहें तो उसमें भी आप इस टाइप की प्रोसेस का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तीसरा अभी क्या है, मान लीजिए ना अभी हमने ये वाली रिएक्शन करी कि जैसे आर एक्स की रिएक्शन करवाई एन एच थ्री के साथ, ठीक है ना, एन एच थ्री के साथ। ये जो आर एक्स है यहाँ पे हो सकता है आर सी एल हो, यहाँ पे क्या हो बताओ आर बी आर हो, या फिर यहाँ पे क्या हो बताओ आर आई भी हो। इन तीनों में से कोई भी तो हो सकता है। तो अब जानना चाहते हैं हम कि भाई इन तीनों में से रिएक्टिविटी इनकी है ना, रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा किसकी होगी। देखिए रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा उसी की होगी जिसका बॉन्ड क्या होगा, वीक बॉन्ड होगा। वीक बॉन्ड, वीक बॉन्ड किस पे डिपेंड करता है, देखें दो तीन चीज़ें बताता हूँ। सबसे पहले जो बॉन्ड लेंथ होती है ना, bond length, bond length, bond length क्या होती है बताओ, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाती है, बॉन्ड स्ट्रेंथ के, बॉन्ड स्ट्रेंथ के। यानी कि बॉन्ड स्ट्रेंथ अगर ज़्यादा होगी इसका मतलब बॉन्ड लेंथ क्या मानी जाएगी वहाँ पे, कम मानी जाएगी। अब देखो अगर आप आर सी एल की बात करें, आर बी आर की बात करें और आर आई की बात करें, है ना, तो बताओ सी एल का साइज क्या है, C L size is small है, स्मॉल है, और जो आराम से क्या कर सकता है बताओ, आर के साथ मतलब बॉन्डिंग कर सकता है। दूसरा रीजन एक इसका ये भी होता है ना, ये जो आर है ना यहाँ पे, इसके पास टू पी ऑर्बिटल है, और जो सी एल है ना इसके पास कौन सा है बताओ, थ्री पी ऑर्बिटल है। दूसरे में यहाँ पे कौन कौन सी, अच्छा टू पी और थ्री पी की बॉन्डिंग हो रही है यहाँ पे, यहाँ पे कौन सी है टू पी और फोर पी की बॉन्डिंग हो रही है, यहाँ पे कौन सी हो रही है बताओ, टू पी और फाइव पी की बॉन्डिंग हो रही है। वैसे भी बॉन्ड एनर्जी ये फाइव पी और टू पी के बीच में बॉन्ड गैप क्या होगा, मान लीजिए यहाँ पे आपका फाइव पी है और यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ, टू पी होगा, तो बॉन्ड गैप तो ऐसे ही बढ़ गया ना भाई, एनर्जी गैप तो ऐसे ही बढ़ गया, इसका मतलब बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होगी, जिसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होगी उसकी रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी, ज़्यादा होगी। इसका मतलब ये हुआ bond length, bond length directly proportional to क्या हो जाएगा बताओ, reactivity, reactivity inversely proportional to क्या हो जाएगा बताओ, बॉन्ड स्ट्रेंथ, बॉन्ड स्ट्रेंथ, ठीक है ना, ये हो गया। अब उसके बाद देखिए इसका मतलब सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन होगा, आर आई होगा, उसके बाद कौन होगा, आर बी आर होगा, उसके बाद कौन होगा, आर सी एल, जैसे कि ये वाला है, ठीक है।
दूसरा है साइनाइड का रिडक्शन। देखिए साइनाइड का रिडक्शन करना कैसे है कि आपको दे दिया सी एन दे दिया है ना, सी एन दे दिया, तो आप क्या करेंगे बताओ। सबसे पहला काम कि आपके पास दे दिया है R C triple bond N दे दिया है और यहाँ पे आपको एच टू दे रखा है, तो आप क्या करेंगे बताओ, एच एच एक दोनों में एक एक एच एच जोड़ देंगे, है ना, R C H double bond क्या बोल देंगे इसको, एन एच। फर्दर रिडक्शन होगा इसका, है ना, फर्दर रिडक्शन होगा, आपको मेटल भी दे रखा है तो ऐसे केस में ये बना लेगा R C H two N H two बन जाएगा। यानी कि जब नाइट्राइल ग्रुप क्या होते हैं, नाइट्राइल ग्रुप क्या होते हैं, रिड्यूस किए जाते हैं, तो उनसे क्या बनते हैं आपके अमाइन बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, अमाइन। यहाँ पे जो आर सी एन ग्रुप है ये क्या है, साइनाइड या नाइट्राइल ग्रुप है, ठीक है ना। अगली पढ़ते हैं सिमिड रिएक्शन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इंपॉर्टेंट। आपको करना क्या है ना सिमिड रिएक्शन में जो आपको बात करनी है वो ये है कि आप अगर ना किसी भी कार्बोक्सिलिक रिएक्शन ऑफ, है ना, reaction of carboxylic acid, carboxylic acid with hydrazoic acid, hydrazoic acid, ठीक है, in in acidic medium, acidic medium, मान लीजिए ये एन थ्री एच क्या है आपका हाइड्राजोइक एसिड है, इसके प्रेजेंस में क्या बनाता है ये एल्किल अमाइन बनाता है, ठीक है। तो आज इतना ही करते हैं, कल सिमिड रिएक्शन की आ, जो वो मैकेनिज्म होगी उसको भी करेंगे, है ना। अब ये सीरीज आ, इस चैप्टर की और काइनेटिक चैप्टर की लगातार आया करेगी, ठीक है ना। तो कल तक के लिए आप लोग थोड़ा सा इसको रिवाइज कर लें और काइनेटिक्स की जो हमारी वीडियो बन चुकी है उसको भी देख लें एक बार, और सिमिड रिएक्शन की मैकेनिज्म प्लस शॉर्ट ट्रिक और कर्टियस डिग्रेडेशन की मैकेनिज्म प्लस शॉर्ट ट्रिक दोनों ही कल बताए जाएंगे। Thank you so much, happy learning.